नमस्कार। आज LoShuGridx में missing number and grid complete है, उसका इम्पैक्ट क्या होगा, इनकम्प्लीट है, उसका क्या इम्पैक्ट होगा, ये जानने के लिए हमने एक उदाहरण लिया है जिसको हम इस वीडियो में डिस्क्राइब करेंगे। अगर आप लोग भी अपने डीओबी का प्रिडिक्शन या उसके बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आप अपना डीओबी छोड़ सकते हैं। उसका रैंडमली सिलेक्शन किया जाएगा और जिस तरह से ये एग्जाम्पल के तौर पर बताया जा रहा है वैसे ही आपकी डीओबी का भी नंबर इसमें आ सकता है। आप लोगों ने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कीजिए। तो आइए अब शुरू करते हैं हम ये एग्जाम्पल जो कि हमने लिया है 27 जून 1980। इस नेटिव का डेट ऑफ बर्थ है 27 जून 1980। तो इनका मूलांक बनता है 9 और भाग्यांक होता है 6। जब इसका चार्ट हम बनाते हैं तो इसमें मिसिंग नंबर्स हैं 3, 4 एंड 5। तीन महत्वपूर्ण नंबर इस चार्ट में मिस हो जा रहे हैं। तो आइए अब जानते हैं कि इस व्यक्ति का व्यक्तित्व कैसा होगा, इसकी लाइफ में क्या अच्छा होगा और क्या इसको प्रॉब्लम्स आने की संभावना है। मिसिंग नंबर्स की वजह से इनको, क्योंकि 5 नंबर मिस हो रहा है इनके चार्ट में, तो लाइफ थोड़ा बैलेंस नहीं रहेगी, दिक्कतें आएंगी, अप डाउन्स लगे रहेंगे इनकी लाइफ में। और इनके पास रुपए पैसे की कोई कमी नहीं होगी, ये सेविंग्स में विश्वास रखेंगे, सेविंग्स करेंगे, जितनी इनकम होगी उसमें से ये सेविंग्स अवश्य ही करके चलेंगे। हाँ, इनकी मैरिड लाइफ डिस्टर्ब रहती है, मैरिड लाइफ स्मूथली नहीं चलती है, स्पाउस से मतभेद इनके बने ही रहते हैं। ये थोड़ा चार्मिंग पर्सनैलिटी होती है और ये थोड़ा टॉकेटिव होते हैं और अपोजिट जेंडर के से इनकी दोस्ती रहती है, जिसके कारण इनके स्पाउस को इन पर हमेशा डाउट रहता है, जो कि कलह का कारण भी बनता है। हालांकि ये व्यक्ति बहुत ही लॉयल होते हैं और जिस भी रिश्ते को निभाते हैं बहुत ही दिल से निभाते हैं, पर कहीं ना कहीं स्पाउस के निगाहों में ये शक में रहते हैं। इनको पारिवारिक जीवन बहुत सुखद नहीं मिलता है। इनकी अपोजिट जेंडर से दोस्ती ज़्यादा होती है।
और मंगल शुक्र का साथ होने के कारण अपोजिट अट्रैक्शन अधिक होता है। इनका दिमाग बहुत शार्प होता है, दिमाग का बहुत अच्छा प्रयोग करते हैं। ये तर्क केवल तभी करते हैं जब इन्हें उस बात के बारे में पूरी नॉलेज हो, पूरा ज्ञान हो, अदरवाइज़ तो ये तर्क नहीं करेंगे। इनकी मैरिड लाइफ में कभी ना कभी एक बार बहुत दिक्कत आती है, या तो शादी के शुरुआती वर्षों में या फिर ओल्ड एज में मैरिड लाइफ में इनके दिक्कत आती है। ये बहुत मेहनती होते हैं और इसी कारण अपना गोल अचीव कर लेते हैं। ये अपने अपने दम पर बहुत कुछ करते हैं, प्रॉपर्टी, मकान जो भी कुछ बनाते हैं अपने दम पर बनाते हैं। ये इनके दिमाग में अगर कोई प्लान आता है तो उसे तुरंत एग्जीक्यूट करते हैं, तुरंत ही उस पर कार्य शुरू कर देते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। ये इनकी जो स्पिरिट होती है वो स्पोर्टमैन पर्सन टाइप से होती है कि मतलब तुरंत एक्शन लेना, तुरंत ही दिमाग का प्रयोग करते हुए तुरंत एक्शन लेना। और ये स्पोर्ट्स को लाइक करेंगे, स्पोर्ट्स को लाइक नहीं करेंगे तो स्पोर्ट्समैन वाली स्पिरिट्स इनके अंदर होती हैं। ये मेंटली बहुत स्ट्रांग होते हैं, इनका माइंड शार्प होता है और ये मार्केटिंग में और फार्मा में बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल रहते हैं। ये इमोशनल थोड़ा कम होते हैं, इमोशंस में आकर के ना कोई प्लान बनाते हैं ना ही कोई कार्य करते हैं। ये प्रैक्टिकल होते हैं, प्रैक्टिकली प्लान बनाते हैं, इसीलिए इनका जो प्लान का सक्सेस रेट होता है वो बहुत अच्छा होता है। हंड्रेड परसेंट इनका प्लान सक्सेसफुल रहता है क्योंकि इनके प्लान में इमोशंस का कोई काम नहीं होता है। ये जोखिम उठाने में विश्वास रखते हैं, जोखिम उठाते हैं और उसकी वजह से ये आगे भी बढ़ते हैं। आ, पहले भी बताया कि प्रैक्टिकल प्लान होता है तो सफल रहते हैं। ये आर्टिस्टिक नेचर के होते हैं। आर्टिस्टिक नेचर मतलब कि क्रिएटिव, कुछ ना कुछ नया क्रिएट करते रहना। मेहनती होते हैं, आर्टिस्टिक होते हैं और नया कुछ ना कुछ क्रिएट करते रहते हैं। मेहनत करेंगे, चाहे जितनी भी मेहनत इन्हें करनी पड़े ये करते हैं। कुछ भी नया क्रिएट करने में जब तक लगे रहेंगे जब तक कि उसको पूरा नहीं कर लेंगे। ये बीच में काम को नहीं छोड़ते हैं, रुक रुक के करेंगे लेकिन काम को ये नहीं कि शुरू किया तो बीच में ही छोड़ दिया कि अब नहीं करेंगे, ऐसा नहीं है। काम इनका पूरा होकर ही रहेगा, तभी ये सुकून के साथ बैठेंगे। अब इनको चार्ट में क्या, क्योंकि तीन नंबर नहीं है, चार नंबर नहीं है, पाँच नंबर नहीं है, तो मिसिंग नंबर्स की रेमेडीज़ के लिए इन्हें फाइव नंबर का प्रयोग या कहना चाहिए प्लेसमेंट किसी न किसी तरह से अपने चार्ट में कर लेना चाहिए। अगर इनके चार्ट में फोर और फाइव का प्लेसमेंट हो जाता है तो ये बहुत ही अच्छा है, क्योंकि ये गजेट्स का उतना प्रयोग नहीं कर पाएंगे जितना ये चाहेंगे।
तो फाइव नंबर का ये इसमें रेमेडी कर सकते हैं। फाइव नंबर की रेमेडीज़ क्या हैं वो बताई जा चुकी हैं। तो अगर ये फाइव नंबर अपनी लाइफ में लेकर के आते हैं तो बहुत ही अच्छा रहेगा। ये हमने एक एग्जांपल लिया था जिनकी D O B twenty seven June nineteen eighty थी। तो ये हमारे पास जो random number randomly D O B आ रही हैं उनमें से हम सेलेक्ट करके एज ए एग्जांपल ले रहे हैं। आप भी अपनी डी ओ बी दे सकते हैं। और प्लीज़ अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। आपके सपोर्ट के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।